लोकेस कनकराच के LC Universe, यसराच के Spy Universe, दिनेस वेजान के Horror Universe और ऐन्यान मुखरजी के Astar Averse Universe के बाद अब इंडिया में एक और Universe कदम रखने जा रहा है और जो है प्रसांत वर्मा का प्रसांत वर्मा सिनेमाटिक यूनिवर्स और जिसकी पहली मुवی हनुमान का ट्रेलर फाइनली अभी थोड़ी दिर पहले ही रिलीस कर दिया गया है और इस वीडियो में मैं आपको इस ट्रेलर के बारे में बताऊँगा कि ये ट्रेलर कैसा है और इसके क्या पॉजिटिव और निगेटिव पॉइंट्स है लेकिन इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हलो गाइस मैं हूँ अब से एक और अभी एक्सलेंस की एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है तो सबसे पहले हनुमान मूवी के ट्रेलर की बात करूँ तो इसका ट्रेलर साड़े तीन मिनट का है और जो प्रसांत वर्मा के सिनमेटिक उनिवर्स की पहली मूवी होने वाली है और ये मूवी 12 जनवरी को ठेटर्स में रिलीज होने वाली है इसके बात करूँ इस ट्रेलर के कुछ पॉजिटिव पॉइंट की तो इसका स्केल मुझे काफी जारा अच्छा लगा है और जिस हिसाब से कुछ स्योट्स को सीन किया गया है वो भी काफी सुन्दल लग रहे हैं लेकिन फिर यहीं इस मूवी की सबसे बड़ी कमजोरी और निगेटिव पॉइंट्स निकल कर आते हैं जो इस मूवी के BFX और CGI को लेकर हाला कि यह बात मैं जानता हूँ कि इस मूवी का बजट उसना नहीं है और कुछ सोर्स के हिसाब से इस मूवी का बजट 40-50 करोड के बीच का है लेकिन फिर भी इस मूवी के जो CGI और BFX है वो काफी जादा लेट डाउन कर रही है इस पूरे ट्रेलर को इसके अलावा कुछ चीज़ें भी हैं जो मुझे इस ट्रेलर में जारा अच्छी नहीं लगी है लेकिन फिर भी जिस हिसाब से इनोंने हमारे कल्चर को इसमें रिप्रेजेंट करने की कोसिस करी है और हनुमान जी के कुछ एक दो शॉट्स और मूर्ती हमें देखने को मिली है वो काफी जारा सुन्दर लग रही है इसके अलावा बात करूं कि ये फिलिम्स कितनी मासा में डव होने वाली है तो ये इंडिया की पहली साइद ऐसी मूवी होगी जो more than 10 languages में डव होगी जी हाँ ये मूवी जो की एक टेलिगू मूवी है वो तमिल, मलयालम, कनड़ा, हिंदी, मराथी, इंगलेस, स्पैनिस, कोरियन, जैपनीस और चैनीस languages में एक सार रिलीस की जाएगी लेकिन फिर सवाल यही निकल कर आता है कि जितना खर्चा इनके creators ने इसकी dubbing languages में किया है उतना ही खर्चा अगर ये इसके BFX aspects में करते और इस मूवी को इतने बड़े scale पर रिलीस ना करने के एसाब से सिर्फ कम भासा में ही रिलीस करते तो शायद इस मूवी की CGI और BFX और बैतर हो सकते थे और हमें ये trailer जो की ठीक ठाक है उससे काफी जारा अच्छा देखने को मिलता overall हनुमान मूवी का trailer ठीक ठाक सा है जिसके लिए मैं excited तो हूँ लेकिन फिर भी इसका trailer उस standard पर नहीं पहुँचा जिसकी मैंने इससे उम्मीद करी थी लेकिन फिर अब इंतियार है 12 जनवरी का जब हमें ये movie ठेटरस में देखने को मिलेगी और तब हमें पता चल जाएगा कि क्या प्रसांत वर्मा का ये universe इंडियन सिनमा को कुछ नया प्रोबाइट करेगा बाकि आप लोग बताईए अपने opinions हनुमान मूबी के इस ट्रेलर के ऊपर इस वीडियो के कमेंट सेक्षन में और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं ऐसी वीडियो रोजाना लाता रहूँ और मैंने कल ही रिलीज हुए सलार मूवी के ट्रेलर के उपर भी एक वीडियो मनाई है जिसे आप देख सकते हैं अभी अपनी स्क्रीन्स पर और मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में बाई